अलो फ्रेंड्स आयम हीना वेलकम बेक नो मैं चैनल नील हीना मुटी आज मैं आपके साथ शेयर कने वाली हूँ यह वाला मेकप लूग यह मेकप लूग होगा है अमारा एंगेजमेंट स्प्लेश्यर आप चाहे तो इसे अज वेडिंग केस्ट भी यह मेकप लूग को करना चाहती हो जिसको मैंने इस मेकप लूग को में किया है तो यह तो थी मेरी टिक टॉक की वीडियो तो अब मेकप से पहले में मेरे हैर को अच्छे से सीक्यूर कर लूँगी इसे अभी मेरा हैर बैंट टूटकाया है नया लाना पड़ेगा तो मैं आपको क्लॉचर की हैर को सिक्यूर कर रही हूँ और बात में मेंने आगे हैर में पिन लगा दी थी मैं लगाओंगे टॉनर तो टॉनर के लिए मैं आपर यूज करें गुड़ वाइप्स का रोज ग्लो टॉनर यह बहुत ही अच्छा टॉनर है आपको मैकप से पहले आपको स्किन केर रूटिंग करनी बहुत ही जरू है थाकि आपका मैकप लॉंग लास्टिंग और फ्लॉवल मैं आपको एक बात बोलना चाहते हूं कि इस मैकप लुक के साथ मैंने जो हैस्टेल किये वह भी मैं आपको आज बताने वाली हूँ तो वीडियो को पूरी देखना थाकि आप इसे स्कीप ना कर पोगई तो अब मैं लगाऊं की लिप बाम तो यहापर मैं वादी अर्बल क कि लिप लगा रही हूँ लिप आम आपको पहले ही लगा लेनी है जिससे आपके जो लिप है वो मोईशुराइजर लगा स्वारी मोईशुराइज हो जाएंगे ताकि आप लिप स्टिक अपलाई करोगे तो एक्दम अच्छे रहेगी आप मैं लगाऊं की मेरी आई पर इस करना है तो यहाँ पर आपको हाथ में पहले एक दो बार टैप को लगा के रिमू कर लेना है और बाद में आई पर एपलाई करना है अब मैं लगाऊंगे कंसिलर तो कंसिलर के लिए मैं यहाँ पर रिउस कर रही हूँ याले का कंसिलर यह बहुत अच्छा कंसिलर आता है जो हाई मेक अप करोंगे वो अच्छे से उबर के आएगा तो यहाँ पर मैं कंसिलर की हैल्प से अच्छे से इसे लगा लूँगी अब मैं क्या करोंगी यह जो लैक में का रोज पावडर है यह लूस पावडर है तो मैं अभी समर में आपको वो ही रेकेमेंट करती हूँ कि आप लूस पावडर को यूज करो तो हमने जो कंसिलिंग की है उसके उपर हम इसे सेट कर लेंगे ताकि वो लिक्विड था स्वारी वो क्रीम बेस में था और यह हम पावडर लगाएंगे तो वो एकदम सेट हो जाएगा और हमारा आई सेट जो हम अपला करेंगे वो अच् आप ताम लाइट कलर लिया है और मुझे यहां पर थोड़ ऐसा जो मैंने घाउन पैना आये उसके उपर आयमेक आप करना है तो ज्याधा प्राउन कलर में नहीं करूंगी एकदम लाइट प्राउन कलर करूंगी आपको ऐसा है करना है कि आपको जहां पर ब्राउन कलर की जरूरत ना पड़े बट आप लाइट ब्राउन कलर करके क्रिस को बिल्डब कर सकते हूँ अब मैं यहाँ पर एक तम क्रीन कलर में है एक तम पीच कलर स्वारी पीच कलर तो नहीं बोल सकते इसे यह मेरे गाउन का मैच का है यह कलर को हंसा कहता है वो मुझे मालूम नहीं है लेकिन मैं इसे लेकर मेरे प्रस की अलब से फ्लफी प्रस की अलब से इसे आउटर वीपर और क्रीश पर थोड़ा बिल्डप कर लूँगी जिससे मेरे क्रीश एकदम अच्छी दिखेगी तो आप देख रहे हूं मैंने मेरे क्रीश पर स्क्र Stevens कलर को अपलाइ कर लिए है अब में यह और गोल्डण कलर ले रही हूं पहले मैं आपको हैंड में ऐसे लगाकर दिखा रही हूं की ऐसा गोल्डण कलर है जो मेरे क्राउन में प्रोंच लगाया हुआ है उसके में उससे में कि यहां पर एक्तम में बीगिनर फ्रेंडली बना रही हूँ ताकि आपकी एंगेजमेंट हो या तो आप कई अजम वेडिंग गेस्ट जा रहा हो तो आप अपने आपी ऐसे आइसे आइसे स्वारी आई मेकप कर सकते हो तो अब मैं यहां पर वही क्रीन कलर लेकर थोड़ी मेरी क्रीश को अच्छे से सेट कर लूँगी क्योंकि मैंने गॉल्डन कलर एपलाई किया तो मेरी क्रीश पर थोड़ा लग गया था इसलिए मैंने यहां पर यह क्रीश को बेल्ड़ अप कर ल वो तोड़ा डार्क दीखे तो यहाँ पर मैंने आई मेकप कर लिया है स्वारी आई साड़ो अप्लाइ कर लिया है अब मैं यह पैन आई लाइनर यूज कर रही हूँ इसे मैंने लोकल मार्केट से खरीदा था इसका नाम है 36 H ऐसा कोई नाम है यह अच्छा है आई लाइनर ल को आई लाइन करने में एकदम आसानी रहेगी तो अब मैं यहाँ पर मैं देख रहे हूँ आई लाइनर कितना अच्छा हो गया है अब मैं यहाँ पर टैप को रिमो कर रही हूँ तो आप देख रहे हूँ एकदम मेरा आई सेर्ड जो मैंने किया है वह एकदम लाइन टू ल रही हूं बहुत ही अच्छा है सीलिकॉन बेस है तो यह आपके पोर्स को एक तम मीनिमाइबब्वास करदेगा और आकप को लग-व्र लाश्टिंग रहेगा और फ़ाउंडेशन को अच्छी तरके से ब्लैंड कर से जबाम भाउंडेशन अच्छी से लॉंग लास्टिंग बना देगा तो इसे में मेरे फूरे फेसबा डॉट डॉट करके अच्छे से एपलाइ कर लोगी आपको इससे महसाद नहीं करना है सिर्फ एपलाइ करना है एक लेयर बनानी है आपके पोर्स के और फाउंडेशन के बीच में इसके लिए हम प्राइमर प्राइब करते हैं जिससे यह चोंडेशन में क्यामिकल होता है वह आमारी स्कीन में जाए नहीं अब मैं अपलाइब कर रहे हूं फाउंडेशन तो पाउंडेशन के लिए मैं आप रीछिस कर रहे हूं वैटन वाइल्द का पोटो फोकस फाउंडेशन यह बहत ही अच्छा बोलना चाहते हूँ कि यह आपके पूर्स को मुझे लगता है कि यह आपके पूर्स को थोड़ा ज्यादा ही डीपली बोलते हैं ना कि असर करता है आपके पूर्ज को तो आपको सिलिकोन बेस या अच्छा सा प्राइमर आपको लेकर इसे ब्लेंड कर ले प्राइमर लगाने के बाद ही इसे ब्लेंड करना है अब मैं यहाँ पर वही लेक्मी का रोज गोर्ड रोज पावडर ले रही हूँ और उससे में मेरे फांडेशन को अच्छे से सेट कर लूँगी मैं समर में आपको लूज पावडरी यूज़ करने को बोलूँगी ताकि आपका मैंकप लॉग लास्टिंग रहे और एकदम स्मर्च प्रूफ हो जाए अब मैं यहाँ पर थोड़ी सी मेरी आई के नीचे कंसीलिंग कर रहे हूँ क्योंकि मुझे थोड़ा डाक डाक दिख रहा था इसलिए मैं कंसीलर की यल्प से इसे हैड कर रहे हूँ कि आपको कंसीलर को अच्छे से ब्यूटी ब्लेंडर की आप से ब्लेंड कर लेना है यह पूना स्टोर का ब्यूटी ब्लेंडर है बहुत ही अच्छा आता है अब मैं यह लाइट ब्राउन कलर लोंगी मेरी आइब्रो को फिल करने के लिए तो ऐसे जब मैं आइब्रो फिल कर कर रही हो तो मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है हमारी इब्रो को प्री tumor का लिखillah लुक ले अगे के एर में हम like brown color apply करेंगे और पीछे के मैं वाओ कि 터ल के इस अब ब्लैक कलर की एक से फील करूं अमें करूंगे काजल तो काजल के लिए मैं यह आपर उसकर रही हूँ लेकमे का ऐखनी काजल यह बहुत ही अच्छा काजल है मुझे परिशनली बहुत ही अच्छा लगता है तो इससे भी आप करिदना चाहते हो खरिद लो समर के लिए बहुत ही अच्छी काजल है यहाँ पर मैंने मेरा रखा हुआ है तो मैं उसमें देखकर मेरी काजल एपलाई कर रही हूँ क्योंकि फॉन में देखकर मुझे काजल एपलाई करना थोड़ आशा अच्छा नहीं लगता और काजल परफेक्ट नहीं आती और यह हम थोड़ आशा अच्छा मेंक अप लुक कर रहे हूँ तो काजल को अच्छे से एपलाई करना पड़ता है तो अब मैं ऐसे अपलेश पर मैं काजल अपलाई कर रही हूँ फ़ेक बार ऐसे काजल करती हूँ अब मैं यह ब्लेंडिंग ब्रस लेकर मेरी काजल को अच्छ से ब्लैंड कर लूंगी ताकि एकदम समर्ज प्रूब अब में यहां पर मेंरा जुआ आई-सेड़ होगै, उसमें से ब्लैक कलर, MAD कलर लेकर मेरी काजल को he mitig perspective कर रही हूँ, पहले हमने जो काजल अपनर में की है, उसको powder की हैफ से सेट कर लेगा है अब में नहिएकर लेकर मेरी LO neuries पर इसे अपनर कर रही हूँ cena के अगे। एर देख रहे हैं इसे आपलाए करने के बाद मेरा ही मेइब कितना अच्छा लग रहा है आ कॉंटोर तो कॉंटोर के लिए मैं यहां पर यूज़ कर रही हूँ फेस इस कैनेड़े का फेस पैलेट अल्टाइम प्रो इसका नाम है तो मैं इसे एकदम हल्किसी कॉंटोरिंग करूंगी यह कॉंटोर अच्छा है लेकिन मुझे एकदम लाइट दिता है मेरी स्किन टॉन से लेकिन अभी ही आप देख रहे हूँ अच्छा लग रहा है इसलिए मैं इसे एपलाइ कर रहे हूँ पावडर और कॉंटोर करूंगे तो बहुत ही अच्छा है ताकि अभी अच्छे से उबर के आएंगे और आपका मेकब एकदम अच्छा लगेगा अब मैं यहाँ पर बल्लाइ कर रहे हूं ब्लस अप्लाइ करने के लिए आपको थोड़ी सी स्माइल करने पड़ेगी तो यहां पर में थोड़ी सी स्माइल करके ब्लस अप्लाइ कर रहे हूं वही पैलेट लिया है मैंने ब्लस के लिए इसमें ब्लस हाइलाइटिंग और कॉंटोरिंग है बिगिनर के लिए भी बहुत ही अच्छा palette है, तो अब मैं highlighting करूंगी, तो मैं यह आपर wet and wild का highlighter यूज़ कर रही हूँ, यह भी बहुत ही अच्छा highlighter है, फैन ब्रस ले रही हूँ, यह पुना स्टोर का फैन ब्रस है, तो मैं तोड़ी से हाइलाइटिंग करूँगी, आपको ज्यादा नहीं करनी है, बाद में ज्यादा अपला हो जाए, तो भी आप फिंगर की अपसे इसे अच्छे से ब्लैंड कर सकते हो, जैसे मैं कर रही हूँ, आप देख रहे हो, फिंगर की अब से आपको हलके अच्छे से ब्लैंड कर लेना है, जिससे आपके जो हाइलाइटर है, वो एकदम नेचरल दिखेगा, हाइलाइटर करने का यही मतलब होता है, कि आपके फेस पर जब लाइट पढ़ती है, और आपका फेस जापर हाइलाइ पर एपलाइ कर लूँगी, जिससे मैंने आई मेकप किया है, वो अच्छा अच्छा देखे, अब मैं यहाप लिपस्टिक अपलाइ कर रहे हुए, मुझे बहुत ही अच्छी लगती है लिपस्टिक, यह बहुत ही अच्छी लिपस्टिक है, सुगर की लिपस्टिक है, मुझे तीन सुगर की लिप्स्टिक फ्री में मिली थी तो यह कलर बहुत ही अच्छा जाएगा इस मेकप लोग के साथ कितना अच्छा लग रहा है आप देख सकते हों मेरी लेस को कल करनोंगी यह विगा का कलर है बहुत ही अच्छा कलर है मस्कार अपला करने से पहले आपके लेस को अब आप मस्करा एंपला करोंगे, तो एक दम आपका मस्करा कलरी कली देखेगा और निचरल, आपकी लेस्स दिखेगी, मस्करा के लिए मिने यूज किया है, मेबलिन का perless mascara, यह बहुत ही अच्छा है, waterproof है, तो मैं lower laissez पर और upper laissez पर इसे अपला कर लोंगी, मस्करा अपला करने के बाद मैं यहाप पर हैस्टायल बता रही हूँ आपको तो यह मेरा नेकलेस था उसका यह पेंडल है स्वारी पेंडल है तो इसे मैं कारे दागे के हजब से टिका बना रही हूँ मांग टिका आप देख रहे हूँ तो यह हमारा मांग टिका रेडी है तो अब मैं आपको हैस्टायल दिखाती हूँ तो आपको पहले सेंटर में एक लाइन बनानी लेनी है और बाद में आपको टिक पिन की हैल्प से मांग टिका अपलाई कर लेना है यहाँ पर थोड़ी से मुझे तकलिफ हो रही थी क्योंकि मैंने पहली बार ऐसा हैस्टायल वीथ मेक अप हैस्टायल ट्राई किया है तो यहाँ पर मैं टिक पिन की हैल्प से इसे अच्छे से लगा रही हूँ तो यहाँ पर मैंने जैसे तैसे करके टिका अपलाई कर लिया है अब मैं क्या करूंगे आगे से थोड़ी थोड़ी पार्टिशन लेके उसे ट्विस्ट करके आगे से पहले तीन मैंने यहाँ पर पार्टिशन लिया है आयर का तीन सेक्षन लेकर मैंने यहाँ पर उसे ट्विस्ट करकर के थोड़ा सा फूस करके ऐसे हैस्टेल बनाई है और टिक पिन की यहाँ से मैंने इसे सिक्वर कर लिया है अब मैं थोड़ा सा मेरा मांग्टी का मुझे तकलिप दे रहा था तो मैंने यहाँ पर उसे बात में यूपिन यूपिन नहीं टिक पिन की है अच्छे से इसे सिक्वर कर लिया ताकि यह एंड में मुझे हैरन ना करे तो यहाँ पर मैंने मांग्टी का कलिया है अब मैं क्या करूंगी दूसरी साइड भी ऐसे थोड़े-थोड़े सेक्षन कि आप मेंने पहले चाड़ भी SI किया है लेकिन उसकी जो क्लिप थी वो मेरे से डिलीट हो गई है इसलिए आपको दूसरी साड़ भी SI करना है और बाद में टिक पिन के हपसे थोड़ा सा पूस करके टिक पिन के हपसे इसे सिक्यूर कर लेना है जैसे मैं कर रही हूं तो आप देख रहे हो आगे यहाँ पर मैं थोड़ा सा पूस कर रही हूं और आगे से कितना अच्छा लग रहा है और पाचे स्वारी पीछे मैंने थोड़ा सा मैंने हैर बैंड की हप से अच्छे से से सीक्यूर कर लिया अब चाहिए तो बन भी बना सकते हो अब मैं यहाँ पर मैक मैक अप सेटिंग स्प्रे लगा रही हूं ताकि मेरा मैक अप लॉंग लास्टिंग रहे तो मैंने यहाँ पर ब्लू एवन का मैक अप सेटिंग स्प्रे किया है और यह मेरा लास्ट लूक आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर देना चैनल को स सब्सक्राइब कर रहे हो प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब करो इतनी मैनत कर रही हूं आपके साथ इतनी अच्छा चैनल को सब्सक्राइब करो सब्सक्राइब कर रहे हो पहली बार तो प्लीज बेल आइकन को जरूर इट कर देना ताकि मैं फ्यूचर में कोई भी वीड करती हूं तो आपको रोज नॉटिफिकेशन मिलेगी यह मैं कपलू का आप अंगेजमेंट में आपकी कूद के अंगेजमेंट में आप ट्राइ कर सकते हूं मैंने एक तम बीगिनर फ्रेंडली बनाया है और अज वैडिंग गेस्ट भी इसी यूज कर सकते हूं तो अब मैं मि देओ एक अच्छी वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई टेक्ट आप